अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जो है हम equation of motion topic cover करने वाले हैं विद एग्जांपल और बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में। फ़िज़िक्स जो है वैसे बहुत ही ज़्यादा रूखा सूखा सब्जेक्ट समझा जाता है, लेकिन हमारी कोशिश होगी कि इसे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में डिलीवर किया जाए ताकि स्टूडेंट जो हैं वो अपने एग्ज़ाम्स में अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकें। तो टोटल हमारे पास तीन Equation of motion है, जिनमें से सेकंड और थर्ड इक्वेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट कंसीडर की जाती है और तकरीबन अल्टरनेटिव हर ईयर में आती रहती है। So reason behind doing first equation of motion is कि ये बेस है, अगर हमारी बेस स्ट्रॉन्ग होगी तो फाउंडेशन खुद ब खुद स्ट्रॉन्ग होगी, means second and third equation. कि सेकंड एंड थर्ड इक्वेशन में हम इसी इक्वेशन को लिंक करेंगे, ठीक है। इसे हम वेलोसिटी टाइम रिलेशन इक्वेशन भी कहते हैं क्योंकि इसके अंदर हम वेलोसिटी और टाइम के रिलेशन के बारे में पढ़ेंगे कि वेलोसिटी और टाइम के बीच में क्या रिलेशन है, ठीक है। अब अगर आप लोग को वेलोसिटी नहीं पता कि ये क्या होती है तो मेरी प्रीवियस वीडियो आप जाके देख सकते हैं, उसमें वेलोसिटी एंड स्पीड को अच्छे से डिफाइन किया गया है विद एग्जांपल। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। एक बॉल की एग्जांपल लेते हैं कि suppose a body is moving with initial velocity, means यहाँ पर जो था अब ये बॉल तो वो इसकी इनिशियल वेलोसिटी थी, वो इनिशियल वेलोसिटी से मूव कर रहा था, ठीक है। और इस अंडर गोइंग यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, यहाँ से यहाँ तक जो गया वो इसमें यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन प्रोड्यूस हुई। अब यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन क्या है, इसको अंडरस्टैंड करने के लिए हम पढ़ते हैं। यूनिफॉर्म मतलब एक जैसा, ठीक है। अगर हमारे पास सेम वेलोसिटी होगी और same same change in velocity होगी और सेम टाइम के साथ होगा तो ये हमारा कहलाएगा यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन। अब किस तरह से एक एग्जांपल लेते हैं कि एक देखिए बॉल है ए, ए पॉइंट पर है, अब ये बी पॉइंट पे जाएगा, मतलब यहाँ पर ए पे इसकी टेन थी और जब वो बी पॉइंट पे जाएगा यहाँ से लेकर यहाँ तक उसकी वेलोसिटी हो गई ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। कितना टाइम लगा उसमें, फाइव सेकेंड का, ठीक है। फिर वो बी से लेके सी पर जा रहा है, ठीक है, मतलब ट्वेंटी से मूव कर रहा है thirty second metre per second पे और सेम टाइम फाइव सेकेंड का ही, मतलब सेम टाइम और वेलोसिटी में भी सेम चेंज आ रहा है, टेन टेन का चेंज आ रहा है, टेन और ट्वेंटी में कितने का चेंज आ रहा है, टेन का, ट्वेंटी और थर्टी में भी चेंज आ रहा है सिर्फ टेन मीटर पर सेकेंड का। तो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन सेम एक्सेलरेशन आनी चाहिए, तो चेक करते हैं इसकी एक्सेलरेशन सेम आ रही है कि नहीं। फाइनल ए और बी की पहले निकालते हैं, ठीक है।
Point A to be. तो बी हमारी फाइनल है, ये फाइनल है अभी, और ये हमारी इनिशियल थी। तो twenty meter second meter per second minus ten meter per second और उसको डिवाइडेड बाय टाइम कर देंगे, मीन्स फाइव से, तो हमारे पास आएगी acceleration two meter per second square. ठीक है, अब देखते हैं कि ये वाली same two meter per second ही आती है कि नहीं। अगर ये सेम आएगी तो हम कंसीडर करेंगे कि ये यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है। ठीक है, अब ये वाली जो है बी टू सी, बी को हम कंसीडर करेंगे इनिशियल और इसको कंसीडर करेंगे फाइनल। तो हम फाइनल में से इनिशियल माइनस करेंगे, मीन्स थर्टी में से ट्वेंटी को माइनस करेंगे और डिवाइडेड बाय टाइम करेंगे, means five second. Thirty minus ten, thirty minus twenty, ten divided by five किया तो हमारे पास सेम आंसर आया two meter per second square. Means यहाँ पर जो है वो यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से बॉडी ने मूव किया था। ये देखें, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन से बॉडी ने मूव किया था, same same change in velocity, same time. अब suppose body is moving with initial velocity and is undergoing uniform acceleration for a time, जाहिर सी बात है इसमें टाइम लगेगा, और उसकी फाइनल वेलोसिटी क्या बन जाएगी, वी एफ बन जाएगी। तो अब इसकी डेरिवेशन किस तरह से होगी, इसमें हमारे बात की जा रही है चेंज इन वेलोसिटी की और टाइम की भी बात की जा रही है, तो ये क्या कहलाएगा हमारे पास, एक्सेलरेशन कहलाएगा। हम लास्ट वीडियो में ये पढ़ चुके हैं कि एक्सेलरेशन क्या होता है। ठीक है, अब एक्सेलरेशन चेंज इन वेलोसिटी मतलब V F minus V I, और टाइम को हम डिनोट करते हैं स्मॉल टी के साथ। ठीक है, अब टी यहाँ डिवाइड में है, जब वहाँ पर आएगा तो किस में हो जाएगा, मल्टीप्लाई में हो जाएगा। V F minus V I same as it is अपनी पोजीशन पर। ए और टी आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो ये हो जाएगा A T equals to V F minus V I. हमें फाइनल वेलोसिटी की वैल्यू मालूम करनी है क्योंकि हमें ये चीज़ बनानी है, V F is equals to V I plus A T बनाना है। तो हमने क्या करना है, वी एफ को सेपरेट करना है। तो वी एफ सेपरेट कर दिया, ए टी यहाँ पर माइनस we आई है तो ए टी के पास आके क्या हो जाएगा, प्लस we आई। तो यूँ हमारी ड्राइव हो गई first equation of motion.